जहारंग दीह के अपर बंगला में बीती रात उस समय अफरत तफरी मजगई जब बाईक सवार दो युवक सड़क दुरगटना का शिकार हो गए इस दुरगटना में एक युवक की मौके पर ही मौत हो गई जबकि एक गंभी रूप से घायल हो गया जहारंग दीही में बीती रात हुई सड़क दुरगटना में संडे बाजार लंबी सेंटर रिवासी लक्षमन कुमार की मौत हो गई जबकि एक युवक गंभी रूप से घायल है घायल युवक जितेंद्र और फुचोटू रजक को बहतर इलाज के लिए केम मैमोरियल अस्पताल बोकारो रैफर कर दिया गया है घटना की सूचना पुलिस को दी गई है घटना के संभध में मिली जानकारी की माने तो घटना बीती रात लगभग बारवजे की बताई जा रही है जोहां राची मेदांत अस्पताल से एक ही बाइक पर दो लोग सवार होकर अपने घर संडे बाजार इसकत लंबी सेंटर जा रहे थे तबी जोहां रंगडी में दुरगटना घ्रस्त हो गई दुरगटना कैसे हुई यह फिलाल सस्पेंस बना हुआ है पोलिस ने मौकी पर पहुँचकर शब को कबज में लेकर पोस्ट माटम के लिए भेज दिया है बीती रात पेटी पीस थाना के पोलिस बजादी कारी पर सुचना मिली थी जो कि जस्ती के दौरान थे तो अपर जारंग डी बंगला के पास जाकर के देखे कि वहां पर एक बाइक सवार जो है दुरगटना हो गया है उतका तो अच्छे से नेक्शन किये तो भाइक ही वो डेत कर गया है और उनके साथ ही जो है वह अचेत अवस्ता में फिर उनको एरिया स्पिटल कथरा लेकर के आया गया अगल बगल वाले के सवयोग से और फिर यहां पर कुष्टी हुई है दुर्टर साथ के द्वारा जो लक्ष्मन कुमार जो है उनकी डेत हो चुकी है बाकी एका इलाज चल रहा है तो अभी हम लोग उनका पंचनामा बनाए है और फिर प्लाल पोस्टमाटम के लिए बिजा गया है बस पोस्टमाटम के लिए भीजा गया है अब तक जो सामने आ हाँ अभी तक तो अज्यातवान ही कहा जा सकता है बाकी जाच बाकी जाच सामने जाच होने के बाद ही पतस लेगा मेरा नाम अजय यादव है सर्व इंस्पेक्टर बीटी की अस्थाना कब की है घटना कल रात 12 बजे की है लचमन और जितिंदर उर्फ छोटू दोनों में अपर बंगला निकट सी मंदिर के पास अध्यात वाहन से एक्सलेंट हो गया जिसमें लचमन कुमार की मिर्थू हो गई और छोटू जो है गंभी रूप में घायल है जो अभी के में मोरियल अस्पताल बुकारों में इलाज जिसका चल ना एक बाइक पे थे ना दोनों एक ही बाइक था एक ही बाइक था तो एक की मिर्थू हो गई आखी हो गें लचमन कुमार की मिर्थू हो गए और जितंदर अर्फ चोटू के मोरियल हस्पिटल में अभी या जरत है दूसरी की सूचना अभी होसमें आये वह चोटू रजल वहाग पोकारों